शिवाय नमस्तो भ्यम दर्शिकों हर हर महादीव आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब जैश्री महाकाल हम आशा करती हैं मित्रू आप सभी स्वस्त और सुरक्षित होंगे दर्शिकों जैसा कि आपने देखा ही होगा थमनिल पर हमने बताया है आपको कि यदि घर के होता है कि वह बुझा हुआ दीपक भी मुख्य द्वार पर रखा ही रहता है मुख्य द्वार हो चाहे मंदिर हो उसमें जली हुए बाती हमेशा मौजूद होती है दीपक तो जल जाता है दिया जलता रहता है उसके बाद में जो बाती बचती है और दीपक जब बुझ जात तो कई बार यह कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बताता है और इसे घर के मुख्य द्वार पर रखे रहने देने से क्या होता है यह शुप परिनाम होता है यह अशुप परिनाम होता है कई बार हमसे यह पूछा जाता है तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि घर के मुख्य द्वार पर बुझा हुआ दीपक रखने से क्या होता है सभी जानते हैं हम सब कि घर के मुख्य द्वार पर जब हम दीपक जलाते हैं तो मा लक्षमी का हमारे घर में स्थाई रूप से वास होता है क्योंकि उसे मुख्य द्वार से होते हुए मा लक्षमी हमारे घर में प्रवेश करती हैं और हमारे घर को सुख सम्रिधी परकसे भर देती हैं धन के भंडार भर देती हैं हमारे पित्रगन भी हमसे त्रप्त होते हैं और उनका अशिरवाद भी हमें प्राप्त होता है लेकिन क्या होता है जब दीपक बुझ जाता है और रात्री भर वह हमारे म पुछ जाएं तो उसे उठा कर अपने घर में रखतें। वापस से दुबारा दूसरे दिन उस दीपक को जला कर मुख्य द्वार पर रखें। लेकिन बुजा हुआ दीपक मुख्य द्वार पर ना रखें। यहां नकारत्मक शक्तियों को अपनी और आकरशित करता है बुज क्योंकि जली हुई बाती उसमें हमेशा मौजूद रहती है।